यूट्यूब चैनल आज में आपके साथ एक ब्रेट पकोड़े की रेसपी शेयर कर रहे हूँ यह बहुत ही सिंपल और क्विक बनने वाला ब्रेट पकोड़ा है क्योंकि इसमें हम कोई भी आलू की फिलिंग नहीं डाल रहे हैं आप इसे इवनिक स्नैक की तरह भी खा सकते हैं तो इस ब्रेट पकोड़े को बनाने के लिए एक ब्रेट को आप ट्राइंगल शेप में कट कर लीजे अब यहां पर मैंने एक बड़े बोल में एक कटूरी बेसन ले लिया है एक मीडियम प्याज स्लाइस किया है थोड़ा सा हर बैटर बनाने के बाद आप इसमें स्लाइस किया हुआ अनियन धनिया और मिर्ची डाल कर अच्छे से मिक्स कर लीजे सब को अच्छे से मिक्स करने के बाद एक पकोड़े की कंसिस्टेंसी जैसा बैटर तयार कर लीजे और एक गैस पर तेल गरम होने के लिए रग दीजे त तो अब तयार बैटर में हमें ब्रेट स्लाइस को अच्छे से डिप करना है और इसे तेल में डालकर डीफ्राय करना है ब्रेट स्लाइस को अच्छे से बैटर में कोट कर लीजिए और एक्सेस बैटर निकालके इसे तेल में डालकर हमें डीफ्राय करना है जब तक यह गोल्ड एंड सिंपल ब्रैट पकोड़ा बनके तयार है इसे आप अपनी मन पसंद चटनी या कैचप के साथ सब कीज़ें